अच्छा, अब हम आगे बढ़ते हैं इसी चीज़ को आगे ले जाके।
हम्म
आपने सोशल मीडिया पे इतना कंटेंट डाला है, ठीक है, उस कंटेंट को जब आप रेगुलर बेसिस पे डालते हो तो आपको अब शिफ्ट पे इंटरनेट मिल जाता है।
हाँ हाँ। शिप्स पे इंटरनेट अब धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो गया है। आ, पहले आ, पहले दो तीन शिप्स पे मेरे पास इंटरनेट था ही नहीं, वही मेल का कॉन्वर्सेशन या फिर सैटेलाइट कॉल।
हम्म।
उसके बाद आया मेरे पास पूरे महीने के लिए पचास एम बी इंटरनेट।
हाँ।
एक्सक्यूज मी। अब पूरे महीने में पचास एमबी आया, किसी को बोल रहे तो पहले बोले क्या बात कर रहा है आदमी, पागल हो गया क्या, मतलब पचास एमबी में महीना के पचास एमबी में आधा घंटा नहीं चलेगा नेट।
हाँ। हाँ।
लेकिन पचास एमबी में भी हमने चलाया है और उसके ऊपर से इंटरनेट परचेज करने के लिए बीस डॉलर का पचास एमबी लेना पड़ता था।
अरे बाप रे।
ठीक है, नेट अभी तक जो है मेरा काफी महंगा पड़ता है कंटेंट अपलोड करना। लिटरली मैंने जितना कमाया होगा रेवेन्यू से, उससे ज्यादा मैं लगा चुका हूँ कंटेंट अपलोड करने में आज के डेट में, क्योंकि टारगेट ये था कि बनाने में मजा आता है, लोगों को दिखाना है, कोई बात नहीं, पैसे का क्या है, वो तो आता जाता रहेगा।
हम्म। हम्म। क्योंकि वो शौक है ना आपका, शौक पूरा कर रहे हो, क्योंकि यहाँ आपका अर्निंग्स का पर्पज़ नहीं है।
शौक है, करेक्ट करेक्ट,
क्योंकि मैंने आपको देखा है आप बैटिंग ऐप्स नहीं करते, trading apps नहीं करते,
कभी नहीं बेटिंग trading apps बिल्कुल नहीं करता। और यूट्यूब पे भी मेरे लॉन्ग वीडियो जितने हैं उसमें बहुत सारे ऐसे गाने लगे हुए हैं जो कॉपीराइटेड है, क्योंकि वो गाना उस सिचुएशन पे सूट कर रहा था उस वीडियो में।
तो ये रीज़न क्या है इन ऐप्स को ना करने का कि आप अपनी एक तरीके से अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लूज़ कर रहे हो ना, अपॉर्चुनिटी इनकम।
अब बिल्कुल अभी जितने बेटिंग ट्रेडिंग वाला कोई तो देख ही रहा होगा <laughs> तो देख भी रहा होगा तो भाई ऐसा है कि सच में नहीं कर सकते हैं।
हाँ। हाँ।
रीजन है कि बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं, छोटे बच्चे हैं जो मेरे videos देखते हैं, और कुछ लोगों का आता है मैसेजेस आता है, कमेंट्स आता है कि सर ये सब छोड़ो, कोई शॉर्टकट बताओ, डायरेक्ट कैप्टन कैप्टन कैसे बने merchant navy में, डायरेक्ट सेकंड ऑफिसर कैसे बने, सर ये बताओ मेरे को सीधा पैसा कमाना है, पढ़ाई नहीं करना आप।
हम्म। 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 हाँ।
तो अब जो ये जो लोग हैं जिनको शॉर्टकट चाहिए लाइफ में, और बहुत लोगों को चाहिए, तो ये शॉर्टकट वाले बेटिंग और ट्रेडिंग के लिए सबसे पहले गिरेंगे कि अरे दस बीस रुपए लगा के देख लेता हूँ, सौ दो सौ लगा के देख लेता हूँ, इतना तो मैनेज कर ही लूंगा, क्या पता हजार हो जाए।
हम्म।
तो अगर कोई एक भी उसमें से फंस गया मेरे चैनल से जाके ना, भले ही वो फिर मेरे को ना बोल पाए, लेकिन कहीं ना कहीं रहा कि मेरा वीडियो देख के गया है लड़का और वहां जाके वो फंस गया, हो सकता है उसकी किस्मत अच्छी हो निकल भी जाए, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि डूबेगा ही, लेकिन नहीं हुआ तो चांसेस तो है काफी, क्योंकि ना तो उसने पढ़ाई लिखाई कर रखी है अभी तक ढंग से, ना वो बंदा इतना स्मार्ट है, अगर इतना स्मार्ट होता तो वो तो फिर फंसता ही नहीं।
हम्म। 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 फंसता ही नहीं। हम्म।
तो इसके लिए मैं नहीं करता हूँ, इसलिए चीज़ मैं अवॉइड करता हूँ, ये मेरा पर्सनल है।
ये एक बहुत अच्छी चीज़ है, जो कंटेंट क्रिएटर्स बैटिंग और ट्रेडिंग नहीं करते उनकी मैं बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, क्योंकि आप एक बहुत बड़ी इनकम लूज़ कर रहे हो सिर्फ इसलिए कि आपकी जनता उससे अपने पैसे लूज़ ना कर दे।
अरे thank you so much, बस बस यही है, धन्यवाद,
तो ये बहुत एक अच्छी चीज़ है आपके लिए, और ये मुझे अच्छा भी लगता है ऐसे कंटेंट क्रिएटर्स को प्रमोट करना।
thank you, thank
अच्छा, अब एक बात हो, लोगों का सवाल होता होगा आपके साथ, मेरा भी है,
you. हम्म
जॉब तो आठ घंटे हो गई, ठीक है, आठ घंटे ही होता होगा टाइम पीरियड की, आठ घंटे की, दस घंटे,
हम्म दस घंटे एक्चुअली, आठ घंटे का job main navigation and then two hours of over time.
चलो दस घंटे जॉब हो गई, इसमें छः घंटे आठ घंटे आप सो भी लिए, बचे छः घंटे आप टाइम पास कैसे करते हो यार डेक पे?
हम्म हम्म देखिए ये तो एक शिप्स पे ऐसे छोटे मोटे पार्टीज भी कभी कभार होते रहते हैं खाली टाइम में, बट वो हमेशा नहीं हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और दूसरी चीज़, टाइम पास करने का सबसे बड़ा ये जो है, आप लोग तो अभी ओटीटी के ज़माने में जी रहे हो, ज़मीन पे आप भी, हमारी जो ऑडियंस है, नेटफ्लिक्स चालू किया, अमेजन प्राइम चालू किया, खाली टाइम यहाँ भी है लोगों के पास ऑफिस से आके नेटफ्लिक्स चालू किया, अमेजन प्राइम चालू किया, इंटरनेट है, धबाधब कुछ ना कुछ देख रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म हम्म, हम्म, बिल्कुल।
वहाँ हमारे पास तो है नहीं, हम डाउनलोडिंग पे जीते हैं।
हम्म। <laughs> आप पुरानी जनरेशन 2010 या 11 में लोग जो
एक टीबी, <clears throat> हाँ हाँ हाँ, एक टीबी, दो टीबी, तीन टीबी ऐसे ड्राइव्स, हार्ड ड्राइव्स भरे होते हैं, उसमें डाउनलोडेड कंटेंट होते हैं।
हम्म।
और वो जब इंटरनेट हमारे पास कुछ नहीं है, कुछ नहीं, तो वही लगा के देख रहे हैं, आठ दस लोग साथ बैठे देख रहे हैं। बाकी गेम्स होते हैं शिप्स पे, आपके पास पी एस फाइव वगैरह भी है, जिम कर सकते हैं, आपको जिम करना है, टेबल टेनिस खेलना है, टेबल टेनिस खेल सकते हैं, ये सारी चीज़ें हैं।
हम्म।
तो कुछ लोग इससे टाइम निकालते हैं, कुछ लोग अपना गाना वाना सुन रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, डाउनलोडेड कंटेंट है, कोई भी नया बंदा जैसे है भाई नया वाला सब लाया है डाउनलोड करके सब, तो वो वो एक लेके और वहाँ से वो डाउनलोडेड चीज़ें देख के, हाँ तो ये मूवीज़ वगैरह देखना, साथ में बातचीत गपशप, ऐसे कुछ
हम्म। <laughs> समझ गया समझ हम्म। तो रात को टाइम पास ऐसा आराम से हो जाता होगा।
हो ही जाता है। हाँ फिर क्योंकि अगले दिन सबको काम पे लगना है और सबका शिफ्ट भी कभी कभी अलग होता है, तो खाली टाइम में लोग घर पे भी बात कर लिया कभी थोड़ा ये सब।
हम्म। तो होम सिकनेस वगैरह भी तो होती होगी कई बार कि यार लगता होगा यार।
कुछ लोगों को और स्पेशली नए लोगों को होम सिकनेस होती है।
हम्म।
आ, मेरे साथ पर्सनली होम सिकनेस कभी हुआ नहीं, क्योंकि हम बचपन से ही घर से बाहर रहे, तो एक वो डिफेंस बेस्ड स्कूल में पढ़े हैं, तो वहाँ से वो आदत बन गया होम सिकनेस का, कभी रहा नहीं शिप में।
हम्म।
जो रूटीन मेरा स्कूल में था ऑलमोस्ट वही रूटीन जो है शिप पे कंटिन्यू हो गया।
हम्म।
लेकिन हाँ कुछ लोगों को, स्पेशली नए लोगों को होता है, कुछ को इतना हो जाता है कि वो, वो होने के बाद वो छोड़ के घर आ जाते हैं दो महीने तीन महीने में कि काम ज़्यादा हो गया, नहीं मन लग रहा है, नहीं रह सकते घर से दूर, तो वो वापस भी आ जाते हैं।
अच्छा। हम्म। और नए लोग तो रोते भी होंगे यार कहाँ फंस गए आगे कई बार लगता है।
अरे मैंने इन्फ्लुएंसर्स को देखा है कॉलेज में, merchant navy पे जे ज्ञान चल रहा है, इन्फ्लुएंसर बने पड़े हैं, बच्चों को एकदम प्रमोट कर रहे हैं, अरे आओ ऐसे यूनिफॉर्म में रील डाल रहे हैं, कॉलेज सही है, कॉलेज में एक यूनिफॉर्म मिल जाता है ना, वो सिंपल स्ट्राइप, तो वो भाई साहब एकदम लगा पड़ा है, एकदम मोटिवेशन दे रहे हैं बच्चों को, अरे ऐसे आना है, इस कंपनी में ये इंटरव्यू देना है, ज्वाइन करना है।
हाँ। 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 हम्म, हाँ।
और जब शिप पे गए दो महीने में, सर ऐसा है हमसे नहीं हो पा रहा है सर, हम जा रहे हैं घर, वो परमानेंट छोड़ के घर आ गए। तो मैं उस बच्चे का मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ अगर वो देख रहा है तो, लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं, वो अकेला नहीं है, तो मोटिवेट कर रहा हूँ उसको कि तू अकेला नहीं है भाई।
हाँ कि मेरा भी एक दोस्त था वो भी ऐसे ही आ गया था दो तीन महीने में कह रहा था।
हाँ
और जैसे इसमें यहाँ पे उसकी समस्या ये थी खाने की, तो आप लोग खाने का कैसे मैनेज करते हो? क्योंकि बहुत लोगों को ये लगता है कि आप बता भी रहे थे कि आपकी नानी दादी जो ये सोचती थी कि भाई मच्छी पकड़े ही खा रहे हो क्या, तो कैसे होता है वहाँ मैनेज?
हाँ, तो अभी इतने बड़े शिप पे इतने लोग चल रहे हैं और कभी कभी बीस दिन का, पच्चीस दिन का, एक महीने का भी सेलिंग आता है, तो हर चीज़ के लिए एक अलग स्टोर बना हुआ है। ड्राई प्रोविजन के लिए यानी कि चावल आटा के लिए अलग स्टोर बना हुआ है, मसालों वसालों के लिए, वेजिटेबल के लिए अलग रूम है, मीट के लिए अलग रूम है, फिश के लिए अलग रूम है। तो इन सब स्टोर्स में क्या है ना कि उसी हिसाब से टेम्परेचर प्रेशर हर चीज़ मेंटेन किया जाता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक फ्रेश तो नहीं होंगे, बट फ्रोजन हिसाब से जितना फ्रेश रह सके। वेजिटेबल्स फ्रेश रहते हैं ऑल्दो, मतलब एक धनिया पत्ती पंद्रह से बीस दिन तक धनिया पत्ती हरा का हरा होता है, आपके फ्रिज में नहीं हो रहेगा वो, वो दो चार पाँच दिन में निकल लेगा, दम तोड़ देगा वो, वहाँ जिंदा रहता है वो, वहाँ वो लाश नहीं बनता, वो वो धनिया पत्ती उस दिन बाद पंद्रह दिन बाद भी वो हरा लहराता हुआ धनिया पत्ती होता है।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
और तब तक फ्रेश प्रोविजन हम लोग थोड़ा ज़्यादा जल्दी उठाते हैं, और ये जो बाकी ड्राई आइटम्स हैं उनकी एक्सपायरी तो लंबी होती है, तो वो चलते हैं। हाँ मीट और फिश फ्रोजन रहता है, तो ये सारे स्टोर हो रहे हैं। और अगर आपके पास कुक अच्छा है और हम लोग इंडियन है तो इंडियन कुक अगर मिल गया, मैं वही देख के जाता हूँ शिप पे, कुक इंडियन है ना इसका, बाकी नेशनैलिटी चलेगा मिक्स्ड क्रू में या फिर ऑफिसर में, कुक नहीं, कुक इंडियन चाहिए, तो फिर खाने का ऐसा दिक्कत नहीं होता। अगर इंडियन कुक है, मोस्टली अच्छे ही होते हैं, तो खाना आपको अच्छा मिल जाता है।